एक लार्का था उसका नाम गिर्जा था वह अपने घर के छट के उपर पतंग उरा रहा था छट के चारो तरफ बॉन्डरी नहीं था साम का समय था उसका एक और दोस्त आया और गिर्जा के मा से पूछा कि गिर्जा कहा है उसकी मा ने कहा कि गिर्जा छट पर पतंग उरा रहा है उसका दोस्त ने कहा कि जरा गिर्जा को बुलाईये मा ने नीचे से आवाज दिया कि बेटा गिर्जा बेटा गिर्जा यह बात सुनते हीं वह लर्का सोचा कि मेरी मा छट से गिर्णे के लिए बोल रही है जरूर कुछ ना कुछ बात है वह यह बात सुचते ही पतंग उराते उराते छट से गिर गया और उसकी दोनों पैट तूट गई पैट तूटने के बाद उसकी मा ने पूछा कि बेटा गिर्जा कैसे गिरा गिर्जा के ने कहा मा आप ही ने तो कहा कि बेटा गिर्जा मैं सोचा कि आप उपर से गिर्णे के लिए बोल रही हो इसलिए मैं उपर से गिर्गया जदी दो प्योंजिव झास्ट्राइ